नमस्कार आप देख रहे हैं एक News24 और मैं हूं स्वाती आपके साथ क्या आप जानते हैं कि फूलों की खेती करने से कम लागत में कमाया जा सकता है बढ़िया मुनाफ़ा जासा कि हम सभी जानते हैं इन फूलों की मांग साल के बारह महीनों में होती है ऐसे में अधिकतर किसान जो फूलों की खेती करते हैं वो मुनाफ़े में रहते हैं तो चलिए जानते हैं कि कैसे इन फूलों की खेती से बदली महिलाओं की किसमत और हो रही प्रतिदिन बढ़िया मुनाफ़ा आए देखिए खबर को विस्तार पूरवग फिलाल हम बात कर रहे हैं मुझपरपूर के वीरपूर की जहां की महिलाओं फूलों की खेती करके छेतर की अन्य महिलाओं के लिए एक मिसाल पेश कर रही है जी यहां आपको बता दे कि गेंदे के फूल की खेती बिहार के मुझपरपूर के वीरपूर के महिलाओं के किस्मत बदल रही है यहां की महिलाएं दस कठा खेत में गेंदे के फूल की खेती कर रही है ये महिलाएं फूलो की रोपाई से लेकर तुडाई तक सभी काम खुद ही करती हैं वहीं घर के पुरू सिर्फ इसकी बिक्री का काम देखते हैं फूलो की खेती करने से हो रही रोजाना मुनाफ़ा और ये हम नहीं बलकि वहां की महिला किसान बताती है कि एक कठे में गिंदे की खेती के लिए पंदरस सो से दो हजार रुपे की लागत आती है सीजन बढ़ियां होने पर पांच हजार रुपे से दस हजार रुपे तक की आमदनी हो जाती है प्रती दिन दस कठे में करीब पचास किलो फूल निकलते हैं बजार में प्रती एक किलो फूल पर तकरीबन सो रुपे मिलते हैं ऐसे में हमें रोजाना पांच हजार का मुनाफ़ा हो जाता है वहीं गाउं के पुरुस के जिम्में होती है फूलों की बिक्री आपको बता दे कि फूलों को बजार में बेचने के लिए लेकर आये वीरपुर गाउं के किसान बताते हैं कि फूल की खेती से संबंधित सभी कार महिलाएं देखती हैं हम सिर्फ इसे बजार बिक्री के लिए लाते हैं आगे उन्होंने बताया कि महिलाओं ने पहली बार ट्रायल के रूप में गेंदे की खेती की थी खेती के लिए टेनिस बॉल नाम के गेंदा फूल की हाइब्रिड वराइटी के बीज को मंगवाया इसके बाद नरसरी तयार की फिर रुपाई के बाद फूलो की हर्वेस्टिंग की फूलो की खेती करने का सबसे बड़ा फाइदा ये है कि आप पूरे साल मुनाफे में रहेंगे जिया फूलो की खेती से कम लागत में अधिक मुनाफ़ा कमाया जा सकता है साल के बारह महीने इन फूलो की मांग बनी रहती है ऐसे में फूलो की खेती करने वाले अधिकतर किसान मुनाफ़े में रहते हैं फिलहाल मुझपरपुर के वीरपुर की महिलाओं फूलो की खेती कर छितर की अन्य महिलाओं के लिए एक मिसाल पेश कर रही है साथी खुद की आमदनी से परिवार को भी आर्थिक तौर पर मजबूत बना रही है टेनिस बॉल गेंदा फूल से बढ़ रहा किसानों का मुनाफ़ा जीला क्रिसी पदादिकारी शीला जीत सिंग ने बताया कि किसानों के लिए टेनिस बॉल गेंदा फूल काफ़े फैदिमन साबित हो रहा है इसके पौधे की हाई तीन से चार फिट होती है तीन महीने में फूल आना शुरू हो जाता है पैदावार भी अधिक होती है जीले की दरजनों महिलाएं अब इसकी खेती से अच्छा मुनाफ़ा कमा रही है तो आपने देखा कि कैसे फूलों की खेती से कम लागत में बढ़ियां से बढ़ियां मुनाफ़ा कमाया जा सकता है और अधिकतर किसान जो इन गेंदे की फूलों की खेती करते हैं वो मुनाफ़े में रहते हैं वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेर करें साथी हमारे यूटूब चैनल एक न्यूस 24 को सब्सक्राइब कर ले और हमारे फेस्बुक पेज को भी फॉलो करें और आसने ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें एक न्यूस 24 धन्यवाद